हलो दोस्तों, स्वागत है आपका फैक्टोइड फैक्ट्स में क्या आपने कभी जानने की कोशिश करी है कि इस दुनिया में सबसे उची इमारत कौन सी है अगर नहीं तो आज की इस रोमांच से भरी वीडियो में हम आपको दुनिया की पांच सबसे उची इमारतों के पास ले जाने वाले हैं और बताने वाले हैं कि दुनिया की पांच सबसे उची इमारते कौन सी है तो ऐसी ही जानकारी से भरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए फैक्टोइड फैक्ट्स को सबस्क्राइब करके बगल वाले नोटिफिकेशन पर क्लिक करके ओल पर क्लिक करना मत बोलना तो फर्स्ट बिल्डिंग है लोटे वर्ल्ड टावर ये दुनिया की पांच वी सबसे उची इमारत है जो देखने में बेहदी आकरशित लगती है इस टावर को जमसिल सूपर टावर और लोटे वर्ल्ड प्रीमियम टावर के नाम से भी जाना जाता है ये बिल्डिंग साउथ कोरिया में है जो साउथ कोरिया की one of the tallest बिल्डिंग है अगर इस बिल्डिंग की हाइट की बात करें तो 556 मीटर इसकी हाइट है अगर इसे fit में convert करें तो ये 1824 fit होता है यानि कि इस बिल्डिंग के आगे अगर साथ कुतुम मिनार भी खड़े हो जाए तो वो भी इस बिल्डिंग के आगे छोटे पड़ जाएंगे इस बिल्डिंग में total 123 floors हैं जिसमें hotels, gym, disco और manoranjan की कई अन्य चीज़े हैं इसके अलावा साथ कोरिया का सबसे luxury hotel साइनिल सोल भी इसी बिल्डिंग में है इस बिल्डिंग का construction work 1st February 2011 में शुरू किया गया था जो 22nd December 2016 को खतम हुआ था जबकि 3rd April 2017 में इस बिल्डिंग को अधिकारिक तोर पर खोला गया इस आकरशक बिल्डिंग को बनाने में 3.4 billion US dollars का खर्चा आया था जो शिनक्यूक होने उठाया था जो साउथ कोरिया के एक नामचीन बिजनेसमेन थे तो अब बात करते हैं 2nd tallest building की जो है पिंग एन इंटरनेशनल फाइनेशल सेंटर ये वर्ल्ड की 4th tallest building है जो चाइना के शिंजिन शेहर में स्थित है इस building की height 555 मीटर है यानि की इस building की height भी almost पहली वाली building के जितनी ही है इस शांदान ऊची इमारत में सिर्फ 34 floors हैं जिसमें जदातर business work से related काम होता है इस सुंदर इमारत को बनाने में 1500 करोड यूस डोलर्स का खर्चाया था जो पिंग एन इंशोरंस कमपनी ने उठाया था इस building का construction work साल 2010 में शुरू किया गया था जो 7 साल बाद 2017 में पूरा हुआ और 2017 में ही इस building को खोला गया तो 3rd building है मका clock tower ये दुनिया का सबसे tallest clock tower है जिसे अरबज अलबैत tower के नाम से भी जाना जाता है ये दुनिया की तीसर सबसे उची इमारत है जिसमें कुल 120 floors है अब अगर बात करें इसकी लंबाई की तो 601 मीटर इसकी लंबाई है अब अगर इसे feet में convert करें तो ये 1771 feet होता है जो की काफी उचा है इसी वज़ा से दुनिया की तीसरी सबसे उची building का खिताब इसके नाम है इस इमारत को बनने में कुल 8 सालों का समय लगा साल 2004 में इस इमारत का काम शुरू हुआ जिसे 2012 में समाप्त किया गया इसको बनाने में कुल 15 billion US dollars का खर्चा आया यानि की 11 खरब 6 अरब 31 करोड 75 लाख इंडियन रुपीज तो अब बात करते हैं वर्ल्ड की 2nd और वीडियो की 4th tallest building की जो है शंगाई टावर ये आसमान को छूती इमारत चाइना में है जिसकी उचाई 632 मीटर यानि की 2073 फिट है इस building को बनाने का जिम्मा शंगाई टावर कंस्ट्रक्शन एंड डवलप्मेंट कमपनी ने उठाया था जो इस इमारत के ओनर भी है इस building को बनाने का काम 21st November 2018 में शुरू किया गया था जिससे 2nd September 2014 में पूरा किया गया हलाकि इस अधिकारिक तोर पर 2nd February 2015 को खोला गया था इस building में कूल 128 floors हैं जिसमें hotel, restaurant और शंगाई construction company के खुद के office हैं तो अब आपको दिखाते और बताते हैं दुनिया की first tallest building जो है बुर्ज खलीफा ये building दुबई में स्थित है जिसके नाम दुनिया की सबसे उची building होने का खिताब शामिल है ये building बहार से जितनी खुबसूरत है अंदर से उतनी ही ज़्यादा शांदार है इस building के अंदर आपको मन और अंजन की हर वो एक एक चीज मिल जाएगी जो आपका मन बहला कर रखेगी वो चीज भी बस शर्ते आपकी जेब भरी होनी चाहिए इस building की उचाई 828 मीटर से लेकर 830 मीटर है जो फिट में 2716 फिट से लेकर 2723 फिट तक है इस इमारत के अंदर टोटल 163 फ्लोर्स हैं जिसमें एक समय में 10,000 लोग रह सकते हैं इस building की ओनर इमार प्रोपर्टीज हैं जो इस इमारत की वजह से आज पूरी दुनिया में लोग प्री है बुर्ज खलीफा को बनाने में कुल 1.5 बिलियन यूएस डॉलर्स का खर्चा आया था इस building को बनाने का काम 6 जनवरी 2014 में शुरू किया गया था जो 1 अक्टूवर 2009 को खत्म हुआ अलाकि 4 जनवरी 2010 को इसे ओफिशली खोला गया और इस तरह बुर्ज खलीफा दुनिया की सबसे उची इमारत बन गई तो इन पांचों इमारतों में से सबसे शांदार इमारत आपको कौन सी लगी अपनी राय कमेंट सेक्शन में देना मत भूलना और ऐसी फैक्टस रिलेटिड वीडियो के लिए फैक्टोइड फैक्टस को सबस्क्राइब करके बगल वाले नोटिफिकेशन पर क्लिक करके अहल पर क्लिक करना मत भूलना और अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके किसी दोस्त को शेयर हो सकती है तो प्लीज उस दोस्त में इस वीडियो को जरूर शेयर करना और जाते जाते वीडियो को लाइक कर देना तो आते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइ बाइ